हलो सूपर इंवस्टर्स बात करेंगे क्या अदानी पावर बन गया फ्लावर जो कि था फायर तो फ्रेंड्स अदानी पावर में आज गिरावट देखने को मिली 1.30% से डाउन हुआ 400 का लो लगाया था 418 का हाई लगाया था आज and 408 पे क्लोजिंग दिया है जबकि इसका 52 भी खाया है 432 रूपीज तो आगे क्या हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे NAC पर आज टेड़ हुए 53 लाक शेर्स BAC पर 5 लाक शेर्स All तुगेदर हुए 58 लाक शेर्स फ्रेंड्स आज देखिए मार्केट में गिरावट थी उसका effect हमें देखने को विला हाला कि लगातार उपर जा रहा था अतानाई पावर का शेर्स तो फ्रेंड्स मेने बार बार का है कोई भी शेर्स नॉस्टाप उबर भी जाता नहीं है और नॉस्टाप नीचे भी आता भागा है 360 से अभी पोच गया है 408 पर थोड़ा रूप सकता है अभी साइड़ेज भी जा सकता है मार्केट स्लो रहा तो बट अगर मार्केट पॉजिरिव रहा तो 420 को लेवल क्रॉस करना जरूरी है पर śथ कर रेजिस्टेंस ए 420 का उसके बाद में 435 का उसके बाद नया प्रेकाउट जहां तक गिरने की बात ऑथ 400 का छोटा सा सपोर्ट है उसके बाद में 380 का सपोर्ट और उसके बाद में 360 का सपोर्ट अब देखता ही है मार्केट पर डिपेंड करेगा टोटली अगर कल भी मार्केट में गिरावट रही तो हो सकता है एक बार 400 पीस पर आकर रुख जाए या उससे थोड़ा नीचे जान नहीं है मार्केट गर क्राश हुआ तो फ्रेंड्स अदानी पावर भी थोड़ा बदो करेक्षब में जा सकता है बढ़ा कि जब भी मार्केट पॉस्टिव होगा जोड से उपर बाग सकता है सैडवीज भी जा सकता है कुछ दिनों के लिए वह वाच करना पड़ेगा कि एक डबल जिरो डबल जिरो जो कि आपको शॉट टर्म में 10% से 20-30% का प्रॉफिट डे सकता है डिपेंडिंग अन्दा मार्केट कर्डिशन आपको ट्रायल लिना होगा तो फर्स ताम फीज है 500 रुपीज और नेक्स ताम फीज है 2000 रुपीज पर शेर सो फ्रेंड्स देखते है अदानी पावर कल क्या करता है फायर बनता है कि फिलावर बनता है तैंक यू फ्रेंड्स